Hello friends, self guide study centre में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबको बताने वाला हूं राजनीति शास्त्र अध्ययन के बारे में, जिसका पिछले अध्याय में 9वां सीरीज खत्म हुआ है और 10वां वीडियो आज का होने वाला है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये स्टेट लेवल से लेकर सेंट्रल लेवल तक का यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आइए चलिए देखते हैं संविधान से रिलेटेड और अनुच्छेद से रिलेटेड कौन कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर सिर्फ आप सिंगल लीनियर क्वेश्चन देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए चलिए देखते हैं। यहाँ देखिए, पिछले अध्याय में मैंने यहाँ तक आप लोगों को बता दिया था, सदन की बैठक के लिए सदन के कुल सदस्यों की संख्या 1/10 सदस्यों की उपस्थिति आवश्यक है। तो यहाँ तक मैंने बता दिया था। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग से एक गुजारिश करना चाहूँगा कि आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो के नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसे दबा देंगे आप लोग। और साथ ही साथ उसे दबाने के बाद बेल का आइकन आपको दिखेगा, उस पर क्लिक कर देंगे। तो इससे ये होगा कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा वो सबसे पहले आपके तक पहुँच जाएगा। तो ठीक है, अब आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ यहाँ से आप लोगों को विधानसभा को राज्य सूची से संबंधित विषयों पर विधि निर्माण का अनन्य अधिकार प्राप्त होता है। तो राज्य सूची से संबंधित विषयों पर विधि निर्माण का अनन्य अधिकार प्राप्त होता है, किसे? विधानसभा को ये अधिकार प्राप्त होता है। इसके बाद देखिए क्या है, वो है समवर्ती सूची में जो विषय रखे गए हैं उस पर केंद्र की तरह राज्य भी कानून बना सकता है। तो ये आप लोग जानते ही होंगे कि समवर्ती सूची जो होती है उसमें सबसे ज़्यादा केंद्र के पर ही डिपेंड करता है, केंद्र का ही नियम ज़्यादातर मान्य होता है। और लेकिन इसमें एक ये भी बात रखी गई है कि उस पर केंद्र की तरह राज्य भी कानून बना सकता है। ठीक है। तो यहाँ इसके बाद देखिए क्या है, अनुच्छेद 124 में उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा 30 अन्य न्यायाधीश का भी प्रावधान है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ ये है कि अनुच्छेद 124 में उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा 30 अन्य न्यायाधीश का प्रावधान है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर है, उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के सलाह से राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो ये क्वेश्चन इस तरह से बन जाता है, ये इम्पोर्टेंट देखिए है कि उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है और किसके सलाह पर किया जाता है। तो वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और राष्ट्रपति के सलाह के द्वारा ही किया जाता है। इसके बाद देखिए क्या है, सर्वोच्च न्यायालय का प्रत्येक न्यायाधीश 65 वर्ष की आयु तक अपने पद पर आसीन रहता है। तो कितने वर्ष तक आसीन रहता है अपने पद पर न्यायालय का न्यायाधीश? तो 65 वर्ष की आयु तक वो अपने पद पर आसीन होता है। ठीक है, तो यहाँ फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को 1 लाख रुपए प्रति माह तथा अन्य न्यायाधीश को 90,000 रुपये वेतन मिलता है। ठीक है, तो क्या कितना मिलता है? उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश को 1 लाख रुपए और अन्य न्यायाधीश को 90,000 रुपये वेतन प्राप्त होता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो देश का सबसे बड़ा अपीली अधिकार न्यायालय उच्चतम न्यायालय है और इसे भारत के सभी उच्च न्यायालयों के विरुद्ध सुनने का अधिकार है और तथा यहाँ तीन तरह के मामले सुनता है। तो ये वो तीनों तरह के मामले कौन कौन से हैं? तो संवैधानिक और दीवानी और फौजदारी, ये तीन मामलों पर सुनवाई होता है यहाँ पर। और इसके बाद देखिए अगला जो है वो है अनुच्छेद 143 में न्यायालय के परामर्श को स्वीकार या अस्वीकार करना राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। तो ये अनुच्छेद 143 में यह है कि वो न्यायालय के परामर्श को स्वीकार या अस्वीकार करना ये राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। मतलब कि राष्ट्रपति अपने विवेक के अनुसार ही न्यायालय के परामर्श को स्वीकार कर सकते हैं या अस्वीकार कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए है संविधान का अनुच्छेद 129 उच्चतम न्यायालय को अभिलेख न्यायालय का स्थान प्रदान होता है। ठीक है, तो इसके बाद देखिए अगला है अनुच्छेद 214 में संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। ठीक, ये दिया गया है अनुच्छेद 214 में कि संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। ठीक है, और इसके बाद देखिए दिया हुआ है आगे केंद्र शासित प्रदेशों में से यहाँ देखिए वर्तमान में भारत में 24 उच्च न्यायालय हैं। और इसके बाद देखिए केंद्र शासित प्रदेशों में से केवल दिल्ली में उच्च न्यायालय है। ठीक, और न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। ठीक है, राष्ट्रपति के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और इसके बाद देखिए गुवाहाटी उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या सबसे कम 3 एवं इलाहाबाद उच्च न्यायालय में सबसे अधिक 58 है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है, इलाहाबाद वाला अक्सर पूछा जाता है इसमें कि सबसे ज़्यादा न्यायाधीश की संख्या कहाँ पर है, तो वो इलाहाबाद में है। ठीक है, और इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उस राज्य का राज्यपाल उसके पद की शपथ दिलाता है। तो न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उस राज्य का राज्यपाल ही उस पद का शपथ दिलाता है। जबकि यहाँ देखे थे कि सर्वोच्च न्यायालय की नियुक्ति कौन कराता है न्यायाधीशों की, तो राष्ट्रपति के द्वारा कराई जाती है। और यहाँ देखिए उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की को उसके राज्य का राज्यपाल के द्वारा पद की शपथ दिलाया जाता है। इसके बाद देखिए उच्च न्यायालय का न्यायाधीश के लिए 62 वर्ष की आयु तक अपने पद पर बना रहता है। और जबकि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के लिए कितना था, यहाँ पर देखे थे हम, तो 65 वर्ष था। और इसके बाद देखिए और वह राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र दे सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए है अनुच्छेद 226 में उच्च न्यायालय के राजस्व तथा राजस्व संग्रह के संबंध में तथा मूल अधिकारों के उल्लंघन के मामले में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है, ठीक है। और यहाँ देखिए इसके बाद ये देखिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद 132 में अपीली अधिकार से संबंधित है। और इसके बाद अनुच्छेद 143 में परामर्शदायी अधिकार से संबंधित अनुच्छेद 143 है। और इसके बाद देखिए ये सब अभी देख रहे हैं आप, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एग्जाम्स में ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। 129 अनुच्छेद के अंतर्गत ये देखिए अभिलेख न्यायालय संबंधित है, ठीक। और इसके बाद है कि अनुच्छेद 131 जो कि प्रारंभिक अधिकार है, इसके अंदर अंतर्गत आता है। और इसके बाद देखिए राष्ट्रीय आपात किस में आता है, किस अनुच्छेद में, तो वो 352 अनुच्छेद में आता है। और अनुच्छेद 356 में राष्ट्रपति शासन को लागू किए जाने से संबंधित अनुच्छेद 356 में आता है, ठीक। और इसके बाद देखिए वित्तीय आपात की घोषणा जो राष्ट्रपति करते हैं वो 360 के अंतर्गत, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर राष्ट्रीय आपात की घोषणा और राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर ही करता है। तो इस तरह से आज के 25 क्वेश्चंस पूरे हुए हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे और साथ ही साथ शेयर ज़रूर करेंगे अपने दोस्तों के बीच में, ताकि ये आपके साथ आपके दोस्तों का भी फ़ायदा हो सके। धन्यवाद।